सो गाइज यहाँ पे क्या हो चुका है, सिंक हो चुका है हमारा प्रोजेक्ट। अब ये हो गया मेरा ग्रेडल का, तो मैं इसे क्या कर दूंगा, बंद कर दूंगा। अब क्या करना है हमें, सबसे पहला स्टेप Recycler View में गाइज लास्ट टाइम हमने क्या करा था, सबसे पहले जो हमारा क्या होता है एक्टिविटी Layout होता है, तो उस Layout में हमें चेंजेस करने होते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखो हमारे पास दो जो हमारा फ्रेम Layout है उसमें क्या क्या है, एक तो स्क्रॉल व्यू है, एक उसमें टेक्स्ट व्यू जो जिसमें हम डेटा डिस्प्ले करवा रहे थे, टीवी वेदर डेटा, राइट। और इस स्क्रॉल व्यू को हमने यहाँ पे बंद कर दिया था। एंड ये जो हमारे दो दूसरे, एक टेक्स्ट व्यू ये है और एक प्रोग्रेस बार है। तो गाइस टेक्स्ट व्यू ये वाला जो है, क्योंकि ये एरर मैसेज शो कर रहा था तो इसमें हमें कोई चेंजेस नहीं करने हैं। एंड ये प्रोग्रेस बार है ये भी कब शो करेगा, जब खाली लोडिंग हो रही थी, तो इसमें भी हमें कोई टच नहीं करना। अब ये जो कौन सा ये जो टेक्स्ट व्यू है गाइस, ये मुझे नहीं चाहिए अब, क्योंकि जो डेटा डिस्प्ले होगा वो किसमें होगा, लिस्ट आइटम के थ्रू होगा, किसके, वेदर डेटा के। मतलब जो अब, अब हमें डेटा किसमें शो करना है, अपने Recycler View में शो करना है। तो जो स्क्रॉल व्यू और टेक्स्ट व्यू है मैं इसको क्या कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ सिंपल। एंड यहाँ पे अब क्या यूज कर सकते हैं गाइस, मैं Recycler View यूज कर सकता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस सिंपल मेरे पास क्या आ गया, Recycler View आ गया है। एंड मैं सिंपली इसे सिलेक्ट करके इसकी मैं क्या कर दूंगा, width and height match parent कर दूंगा। एंड लास्ट उसमें गाइस हमने क्या देखा था, मैंने आपको बताया था जो हमारा कौन सा था, जो हमारा Recycler View वाला ऐप था, राइट। मैंने उसमें आपको बताया था कि अगर हमारा फ्रेम Layout नहीं भी होगा तो भी कोई इशू नहीं है, क्योंकि हम तब भी उसमें सिंपल अगर मैं Recycler View भी छोड़ देता हूँ उसमें फ्रेम Layout डिलीट करके, तो भी ये बिल्कुल सही वर्क करता। बस यहाँ पे जो नेम स्पेस होती है हमारी रूट की, वो यहाँ पे कॉपी कर देते एंड बिल्कुल सही वर्क करता है गाइस। लेकिन यहाँ पे हम ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि गाइस यहाँ पे क्या है, हमारे एक तो error, error message text view है और एक प्रोग्रेस बार है, तो ये भी शो करना है। ये जबकि हिडन है, शो नहीं होंगे, लेकिन कब शो होते हैं, जब हमारी कोई एरर आती है, राइट। तो बेसिकली गाइस वो चीज़ यहाँ पे अप्लाई नहीं होगी कि हम फ्रेम Layout को डिलीट करके यहाँ पे सिंपल Recycler View चला दें, तो ये चीज़ यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पे एक चीज़ और कर देते हैं गाइस, इसकी आईडी भी दे देते हैं ताकि हम इसे यूज़ कर सकें। और मैं इसकी आईडी दे देता हूँ सिंपल, क्या है, Recycler View है, Recycler View, और किसका है ये, फोरकास्ट का। तो मैं यहाँ पे सिंपल क्या देता हूँ, Recycler View फोरकास्ट, ओके। तो यहाँ पे हो गया है हमारा। एंड गाइस इस चीज़ का आप ध्यान रखना, सिर्फ मैंने स्क्रॉल व्यू और टेक्स्ट व्यू डिलीट करा है, जो हमारे एरर मैसेज वाला टेक्स्ट व्यू था और प्रोग्रेस बार था, मैंने उसको टच नहीं करा है, ओके। क्योंकि हमें खाली किसको चेंज करना था, जो हमारा डेटा डिस्प्ले हो रहा था उस वाले टेक्स्ट व्यू को, क्योंकि अब किस पे दिखाएंगे हम, Recycler View पे दिखाएंगे। गाइस हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, इसके लिए एक लिस्ट आइटम के लिए बनाना पड़ेगा, राइट। हमने देखा था कि लास्ट टाइम में हम क्या डिस्प्ले करवाए थे, नंबर्स डिस्प्ले करवाए थे, उसके लिए क्या बनाया था हमने, नंबर लिस्ट आइटम बनाया था। तो अब यहाँ पे क्या दिखा रहे हैं, वेदर दिखा रहे हैं, वेदर का फोरकास्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या बना लेते हैं, फोरकास्ट लिस्ट आइटम बना लेते हैं। तो सिंपल आप Layout पे जाके एक नई रिसोर्स फाइल बना सकते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे न्यू एंड क्या आ गया, Layout रिसोर्स फ़ाइल। एंड मैं यहाँ पे क्या दे दूंगा, नाम दे देंगे, ये क्या है ये फोरकास्ट है, फोरकास्ट लिस्ट आइटम। तो ये आ गया फोरकास्ट लिस्ट आइटम। और यहाँ पे क्या है, कॉन्स्ट्रेंट Layout ले रहा है बाय डिफॉल्ट। तो यहाँ पे कॉन्स्ट्रेंट की जगह मैं क्या देता हूँ, लीनियर ले लेते हैं, क्योंकि गाइज हमें किसमें चाहिए, लीनियर, लीनियरली चाहिए, राइट। तो पहले ही यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं, फालतू में हम वहाँ पे चेंज करने से कोई बेनिफिट नहीं होगा हमें। तो मैंने यहीं पे चेंज कर लिया ऐसे। एंड यहाँ पे क्या क्रिएट हो गई, हमारी फोरकास्ट लिस्ट आइटम क्रिएट हो गई है। यहाँ पे ओरिएंटेशन ने बाय डिफॉल्ट क्या ले लिया, वर्टिकल ले लिया है, and width and height match parent है। अब क्या करना है, मुझे टेक्स्ट व्यू इस पर लेना है जो जिसमें क्या हो, पर्टिकुलर डे का वेदर शो होगा हमें, राइट। तो मैंने यहाँ पे इसके लिए कमेंट ऐड कर दिया ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो गाइस। एंड बेसिकली ये क्या है, हमारा होल्ड करेगा वेदर का डेटा इंडिविजुअल डे के लिए। तो इस पे दोनों पे क्या करेंगे, रैप कंटेंट कर देंगे एंड इसकी एक गाइस पैडिंग भी दे देंगे आप, कितनी, 16 dp। एंड इसे यहाँ पे बंद कर दिया। एंड यहाँ पे क्या दे देंगे, इसकी आईडी भी दे देंगे एक, ताकि इसको हम रेफर कर सकें। तो सिंपल यहाँ पे मैंने क्या दे दी, आईडी दे दी। एंड टीवी क्या है, ये वेदर डेटा होगा, तो सिंपल वेदर डेटा। एंड यहाँ पे इसका स्टाइल भी दे देते हैं। और यहाँ पे किसमें है, ये हमारा स्टाइल ऑलरेडी डिफाइंड है। यहाँ पे किसमें हमारा ऐप कॉम्पैक्ट डॉट लार्ज, तो यहाँ पे आ गया हमारा ये। तो ये आ गई गाइज हमारे इसकी टेक्स्ट अपीयरेंस का पूरा स्टाइलिंग आ गई यहाँ पे। अब ये तो हो गया गाइज ये, लेकिन अब मुझे एक चीज़ और चाहिए, क्योंकि जो हमारे टैक्सी होंगे वेदर गाइज बहुत सारे होंगे, अब मुझे उसमें चाहिए कि थोड़ा सा डिवाइड हुआ शो, राइट। सारे जो व्यूज़ हों, जो हमारे वेदर डेटा के व्यूज़ शो होंगे, राइट, वो क्या हो, उसके बीच में थोड़ी सी स्पेस हो। तो उसके लिए मैं एक चीज़ कर सकता हूँ यहाँ पे कि मैं सिंपली यहाँ पे एक व्यू ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कमेंट ऐड कर दिया एंड यहाँ पे क्या मैं दे दूंगा, एक व्यू दे दूंगा सिंपल। एंड मैं इसकी विड्थ क्या दे दूंगा, मैच पेरेंट है, हाइट कितनी देंगे, कितना डिफरेंस ले लेते हैं, 1 dp ले लेते हैं गाइस इसका। I think that will be more than enough. यहाँ पे इसे मैंने बंद कर दिया, बैकग्राउंड दे देते हैं इसे, वाइट बैकग्राउंड कर दिया। इसकी मार्जिन लेफ्ट ले लेते हैं, एक मार्जिन लेफ्ट ले ली 8 dp एंड इसकी एक मार्जिन ले लेते हैं राइट की गाइस, मार्जिन राइट कितनी, इसकी भी 8 dp ले लेते हैं। तो बेसिकली गाइस ये हमें कैसा शो होगा एक बात देख लेते हैं, इसका बेसिकली डिज़ाइन में कैसा शो हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस, जो हमारी ये है व्यू है, ये क्या आ गया, मेरा जो टेक्स्ट व्यू है ये तो वो आ गया जिसमें डेटा डिस्प्ले होगा, और जो व्यू है वो क्या आ गया, ये बीच में व्यू आ गया। तो बेसिकली इससे क्या होगा गाइस, हमें थोड़ा सा डिस्टेंस मिल जाएगा पर टेक्स्ट व्यू में, जो हमारे Recycler View में आएंगे व्यूज। अब इससे आप चाहो तो स्पेस अगर आपको चाहिए थोड़ा सा डेटा और स्पेस हो तो आप इसकी स्पेस भी बढ़ा सकते हो, कोई इशू नहीं है। ये बस मैंने एक अंदाजे से ले लिया है, अगर हमें बाद में चेंज करनी होगी हम यहाँ पे सिंपल चेंज कर सकते हैं।
तो गाइज अब हमारा ये भी पूरा हो चुका है, राइट। तो गाइज ये भी एक बहुत बड़ा दो हमारे काम हो चुके हैं। अब चलते हैं एक बहुत बढ़िया अपने कोडिंग टास्क पे जो टफ होने वाला है। वो क्या है गाइज, हमें अडेप्टर क्रिएट करना है अब। एंड अडेप्टर बेसिकली कैसे क्रिएट करना है, क्योंकि गाइज हमने क्या डिस्कस करा था कि हमारे किस बेसिस पे वर्क करती है कि एक तो हमारा Layout होता है, फिर Recycler View होता है, फिर अडेप्टर होता है, अडेप्टर में व्यू होल्डर्स होते हैं, और अडेप्टर किससे रिजल्ट देता है, डेटा सोर्स से। फिलहाल हमने क्या क्रिएट करा है, बस अभी हमने उसका लुक तैयार करा है कि बेसिकली कैसे शो करना है। अब हमें क्या करना है गाइस, अडेप्टर सेट करना है, उसके व्यू होल्डर सेट करने हैं, उसके डेटा सोर्स से कनेक्ट करना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जब हमारा ये काम पूरा हो जाएगा उसके बाद हम Recycler View सेट करेंगे। उसके बाद हम मेन एक्टिविटी में Layout मैनेजर से कनेक्ट करेंगे किसको, अपने Recycler View को, जो क्या है अडेप्टर में होगा। तो गाइस बहुत बड़े अभी, अब ये क्या है, बड़े कोडिंग टास्क होने वाले हैं, काफ़ी इसमें चेंजेस करने हैं हमें, ध्यान से करना गाइस। एंड होपफुली कोई हमसे एरर ना हो इसमें। एंड होपफुली गाइस जब तक ये एक्सरसाइज कंप्लीट होगी आपको इसको Recycler View की बिल्कुल आदत हो जाएगी करने की। एंड होपफुली आपको पूरा आइडिया हो जाएगा कि Recycler View कैसे वर्क करता है एंड कैसे हम एक एक करके ऑपरेशन यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो आप किस पे चलते हैं, अपने पैकेज पे चलते हैं। सिंपल जो मेरा कौन सा पैकेज है, जो ये वाला सनशाइन वाला पैकेज है, इसमें एक नई वो क्रिएट कर लूंगा मैं जावा क्लास, और इसमें नाम क्या रखूंगा मैं इसका, फोरकास्ट अडेप्टर है। तो सिंपल मैं यहाँ पे फोरकास्ट अडेप्टर लिख लेंगे एंड हमने यहाँ पे क्रिएट कर दी। अब गाइस इस चीज़ का आप ध्यान रखना कि कौन से वाले पैकेज में बनानी है आपको, जो हमारा ऐप वाला पैकेज है, राइट। क्योंकि यहाँ पर अगर पैकेज नेम देखोगे आप कि इसमें डॉट सनशाइन में आ रहा है, इसमें मत कर देना आपकी डेटा और यूटिलिटीज में मत कर देना, ठीक है। तो इस चीज़ का आप यहाँ पे ध्यान रखना। एंड यहाँ पे क्या क्रिएट हो गई है गाइस, हमारी अडेप्टर क्लास क्रिएट हो गई है। एंड अब इसे क्या कर लेते हैं, इसकी फंक्शनैलिटी ऐड कर लेते हैं। सो गाइस हमने यहाँ पे क्या कर लिया था, फोरकास्ट अडेप्टर तक अपनी क्लास क्रिएट कर ली थी, राइट। अभी क्या करा है, हमने सिर्फ क्लास क्रिएट करी है, किसकी, फोरकास्ट अडेप्टर की। अब क्या करना है गाइस, सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं इसमें, क्योंकि हमें फर्स्ट कॉन्सेप्ट क्या करना है, जो हमारी कैश फाइल स्टोर करती है, हमारी जो इनर क्लास जो व्यू होल्डर पे वर्क करती है, पहले हम वो क्रिएट कर लेते हैं एंड बाकी चीजें हम जैसे जैसे अब आगे बढ़ते रहेंगे वैसे कैसे वैसे वैसे समझते रहेंगे गाइस। तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं हम इसका, इसमें गाइस बना लेते हैं सबसे पहले इसके लिए इनर क्लास। तो जो हमारी इनर क्लास होगी किस टाइप की बना लूंगा, पब्लिक क्लास। अब ये बेसिकली गाइस हम किस लिए बना रहे हैं, फोरकास्ट अडेप्टर व्यू होल्डर के लिए बना रहे हैं, राइट। तो इसका नाम ही ये रख लेते हैं, forecast adapter view holder, okay. तो ये क्या आ गया गाइस, ये तो हमारी कौन सी क्लास हो गई, जो व्यू होल्डर, व्यू होल्डर को क्या करेगी, जो उसे की कैश फाइल्स करेगी। मैंने आपको क्या बताया था कि गाइस जो हमारी फोरकास्ट अडेप्टर जो हम बनाएंगे उसके अंदर दो काम होंगे। एक तो जो हमारे Recycler View पे लिस्ट आइटम आएंगे हमारे, उन्हें सेट करना है उसे सोर्स से उठा के, तो वो काम क-, कौन करेगा, हमारा फोरकास्ट अडेप्टर करेगा, जो ऊपर वाली क्लास बनाई है। और ये वाली जो हमारी क्लास थी, ये वाली व्यू होल्डर वाली, व्यू होल्डर कौन से थे गाइस, जो हमारी कैश एंड फाइल्स थी, जिनकी कैश फाइल्स हम वो करेंगे। तो ये किस लिए था, हमारी कैश फाइल्स को स्टोर करने के लिए। तो इसको व्यू होल्डर बनाएंगे, तो इसको किस में एक्सटेंड करेंगे हम, Recycler View में एक्सटेंड करेंगे, राइट। एंड यहाँ पे Recycler View डॉट क्या करेंगे हम, व्यू होल्डर, क्योंकि ये किसके लिए बना रहे हैं हम, व्यू होल्डर के लिए बना रहे हैं। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या अटैच कर दूंगा, व्यू होल्डर। एंड यहाँ पे क्या दे दिया मैंने, इसके ब्रैकेट्स दे दिया। अब आप देखो यहाँ पे सिंपल हमारे पास क्या आ रही, आ रही है कि क्रिएट मैचिंग सुपर, हमें एक सुपर क्रिएट करना है। अब यहाँ पे ये क्यों कह रहा है गाइस, आपको अगर याद हो तो हमारे पिछले लेसन्स में जैसे हमें आप सोचो गाइस हमें इंप्लीमेंट करने पड़ते थे मेथड्स, राइट। ऐसे ही क्या होता है इसका व्यू होल्डर का है, जब इसमें पास होगा, क्योंकि इसमें क्या पास हो रहा है, व्यू पास होगा गाइस, तो व्यूज किसके थ्रू होगा, इसके डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर के थ्रू होगा। तो हमें क्या पास करना पड़ेगा, सुपर के थ्रू पास करना पड़ेगा। तो इसको अभी हम देख लेते हैं। एंड पहले गाइस मैं इसको यहाँ पे नल क्लास पे कमेंट ऐड कर देता हूँ कि ये बेसिकली किसके लिए, कैश, ओके, जो चिल्ड्रन व्यूज हैं उनको जो कैश स्टोर करेगा ये उसके लिए है।